इसका सर्फेस एरिया यानि क्या हुआ कि जैसे यह है तो इसके चारों सर्फेस एरिया सारे के सारे फियस को का एरिया हमको बताना है ठीक है और लेटरल सर्फेस में क्या होगा उपर और नीचे का छोड़ देना है टॉप बोटम को छोड़ देना है सेस जो एरिया है उसको हमको बताना है ठीक है तो फॉर क्यूब एक क्यूब एक एरिया क्या होगा सर्फेस एरिया of cube, cube का surface area ठीक है, तो cube का surface area कितना हो जाएगा, तो A, sorry ये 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 ल है मानने जे length L है या A है या जो भी है, ठीक है, ये same to same length ये भी होगा, वो same to same length ये भी होगा, same सारा का सारा length होगा, तो ये length into ये length ठीक है, तो L ये यह भी है, L यह भी है, तो L स्कॉयर हो गया, तो यह L स्कॉयर हो जाएगा, यह भी L, क्योंकि यह भी L और L है, तो L स्कॉयर, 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 L स् plus L square plus L square तो कितना 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 times हो जाएगा तो 6 times of L square ओके where L क्या है side of the cube इसका side कितना है L है तो L जो है side of the cube है तो कितना हो जाएगा 6 into 10 square क्योंकि L यहाँ पर कितना value दिया हुआ है 10 cm सबके सब 10 cm है तो 10 square हो जाएगा तो 10 square कितना होगा 100 हो जाएगा 6 into 100 600 cm square यहाँ लिख दिया हूँ where L is equal to 10 cm क्योंकि L 10 cm यहाँ दिया हुआ है तो L is equal to 10 cm तो कितना value आगया 600 cm square ठीक है अगला क्या है lateral surface area of cube भी इस cube का हमको lateral surface तो lateral surface क्या हो जाएगा A1, 2, 3, 4, 4 होगा 4 L square क्योंकि यह तो L ही है L square ही है यह L square है यह L square है यह L square है इस बार 4 times हो जाएगा क्योंकि उपर नीचे छोड़ देंगे तो lateral surface area of cube क्या हो जाएगा 4 L square ठीक है where L जो है side of the cube है ठीक है तो 4 into 8 square हो जाएगा 8 square कितना है 64 64 यानि 64 into 4 is equal to 256 cm square ठीक है where L क्या है here L कितना है 8 cm यहाँ पर L का value क्या है here L is equal to 8 cm यह मैंने लिग दिया तो 8 का value put किया हूँ और इसके साब से निकाल दिया ठीक है आग यह try this page number 182 complete हो गया ठीक है झीक है